Hello guys, welcome to my channel gadgets of Ayurveda and health tips में। तो चलिए चलते हैं टॉपिक में। आज का टॉपिक है आम के पत्तों को लेकर। इन हरे पत्तों में छिपा हुआ है शुगर समेत कई बीमारियों का इलाज। जाने कैसे करना है सेवन। गर्मियों में आम खाने का मज़ा ही अलग होता है, लेकिन सिर्फ आम ही नहीं, इसकी पत्तियों से भी शरीर को बहुत से फायदे मिलते हैं। इसकी पत्तियों में कई ज़रूरी विटामिन्स होते हैं। इसके सेवन से कैंसर, डायबिटीज़ सहित कई बीमारियों से आप दूर रहेंगे। गर्मियों का मौसम वैसे तो लोगों को कुछ खास पसंद नहीं आता, लेकिन इस मौसम में आम खूब मिलता है। इस वजह से लोग इस मौसम का इंतज़ार करते हैं। रसीले आम जितने स्वादिष्ट होते हैं उतने ही फायदेमंद भी होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सिर्फ आम ही नहीं, इनके पत्ते भी फ़ायदा पहुंचाते हैं। आम के पत्तों में शरीर के लिए कई ज़रूरी विटामिन्स मौजूद होते हैं, जैसे vitamin A, vitamin C, vitamin B और फ्लेवोनाइड और फिनोल जैसे एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं। आम के पत्तों के सेवन से आप कई बीमारियों को मात दे सकते हैं। आइए जानते हैं इससे कौन-कौन सी बीमारियों में लाभ मिल सकते हैं। एक बर्तन में दो ग्लास पानी डालें, इसे गैस पर चढ़ाएं। अब इसमें दो से चार आम के पत्ते डालें। इसे तब तक उबालें जब तक कि पानी आधा ना रह जाए। फिर इसे छान ले और ठंडा होने दे। इसमें शहद मिलाकर सेवन करें रोज़ाना। रोज़ाना सुबह इसका सेवन करने से फायदा मिलेगा। आम के पत्ते पेट के अल्सर के इलाज में रामबाण है। इससे पेट के अल्सर के इलाज में काफ़ी मदद मिलती है। बीपी कंट्रोल करने के लिए भी आप आम के पत्ते के पानी का सेवन कर सकते हैं। ये रक्त वाहिकाओं को मजबूत करने और वेरिकोस वेन्स की समस्या के इलाज में भी मदद करती है। डायबिटीज़ के रोगियों के लिए आम के पत्तों को उबालकर पीने से काफ़ी राहत मिलती है। इनमें एंथोसाइनिडिन नामक टैनिन होता है, जो ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने में मदद करते हैं। आम के पत्तों को उबालकर पीने से डायबिटीज़ के लक्षणों से आराम मिलता है। आम के पत्तों को उबालकर पीने से अस्थमा या सांस से जुड़े रोगों में भी फायदा मिलता है। ये खांसी और गले के दर्द की समस्या में भी आराम देता है। आम के पत्तों में कैंसर विरोधी गुण होते हैं। ये फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान को रोक सकते हैं, जो कैंसर जैसी बीमारियों का मूल कारण होते हैं। आम के पत्तों से बालों से जुड़ी समस्याएं दूर होती है। इन पत्तियों में फ्लेवोनाइड होते हैं, जो समय से पहले बालों को सफ़ेद नहीं होने देते। साथ ही इनमें विटामिन ए और विटामिन सी होते हैं, जो कोलेजन के उत्पादन में मदद करता है। तो गाइज, आज की वीडियो में यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना, ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।